हिंदूओं में प्रशाद का बहुत महत्पयों सभी हिंदू मंदिरों प्रशाद मिलता है लेकिन तिरूपती बालाजी के नवैद्यम लड्डू प्रशाद की बात ही अलग है लोगों को इतना पसंद ए प्रशाद की एक लाग किलो लड्डू हर महीने पटना की महावीर मंद प्रशाद की तोर पर ले जाते हैं और आज हम आपको दिखाएंगे कि बाला जी का प्रशिद्य नवैद्यम लड्डू प्रशाद आकर बनाया कैसे जाता है तो वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखे हैं गाईज मजा आ जाएगा आपको युनिफोरम मिक्स होके तैयार हो गए और अब जो अपना गोल बनके तैयार हुआ है अब यह लिया गया है यहां से जाएगा इससे की बून्दी बनेगी तो बेसन का कौल देके ज़रन के ऊपर डाना जा रहा है और नीचे से पून अपनिये अब निकल रही है और आप कडाई का साइज एक बढ़होगे और छाइए लाएं यह जरी है अभी ऑनाई है और पीछा आपको नज़रा रहा होगा हो पिछले नोट की बनियोई बूंदी रखी है इसी तरीके से यहां पे भी देखे पिछले रोट की बनी वी बूंदी रखी है मुश्किल से एक मिनिट लगी है बूंदी देखे अपनी यहां पे बनके तयार हो गई है अच्छे से बख चुकी है आप गलर देखे कितना प्यारा कदा आ रहा है इसमें अब इन्हें यहां से बहार निकाला जाएगा बहार निकाल के देखे यहां पे टोकरी में यह कठी की जाएगी चीन के अंदर जो एक्स्ट्रा किया है वो नीचे निकल जाएगी निकलने के बाद यह बूंदी देखे अपनी यहां पे लाकर रखी जाती रहेंगी जहां से जाएंगे अखले स्टैफ के लिए बूंदी बनके तयार हो चुग है और अब देखे यहाँ पना पानी लिया जा रहा है और जो पानी लिया जा रहा है वो इस बड़े जी मशीन के अंदर लिया जा रहा है और अब इस बड़े वाले ड्रम को, जिस मशीन में चाशनी बन रही है, उसके नीचे लेकर आया जाएगा, हम आपको दिखा देते हैं अंदर से, तो ये देखें चाशनी भी अपने बन के तयार हो चुकी है, बिल्कुत फॉल रही है चाशनी, अब इसके अंदर चाशनी डाल जाएगी, बुंदी को मिठा करने के लिए, तो बहुत सारी बुंदी है, और इसमें अब इस अपने इतना बड़ा ड्रम है, ये अब लिया जाएगा, इस मशीन के इंदर, जहाँ पर सब कुछ मिक्स किया जाएगा, और क्योंकि इतनी ज्यादा है, तो मिक्सिंग का सारा का अब यहाँ पर आटोमेटिकली मशीन के द्वारा किया जाता है, अब मिक्सोंकर ये तयार हो चुका है, इसे बहार निकाल जा रहा है, तो उसे इहां से इन टब्स में लिया जाएगा, जहां से आके भेज दे जाएगा लड्डू बनने के लिए, तो देखें जितना भी ये मिक्सर आया है, अब हल शेर्फ पर इसे फैलाया जा रहा है, और फैलाया इसनी जाता है कि गरम है मिक्सर अपना, वो ठंडा हो जाए, और फिर इस इसे इकटा कर लिया गया है, और हलका ते इसे फिर से लड्डू बनेंगे, तो देखिए राम का नाम लिया जाता रहेगा यहां से पैको करें जाएंगे इसका भोग लगा जाएगा उसके बाद यह भक्तों को दे दिया जाएगा हमने आपको इसकी मेकिंग दिखाई बहुत साफ सभाई से बनाया गया बहुत अच्छे से बनाया गया आप स्वाद देखते हैं स्वाद कैसा है इसका इस वीडियो देखकर मजा आया हो इस वीडियो अपने दोस्तों साफ शेयर जरू कीजिए और ऐसी यॉर वीडियो देखने के लिए मेने चैनल को फोलो कीजिए क्योंकि मैं आपको दिखाऊंगा पूरे इंडिया का सब्सेट्चा वेस्टेरियन पूल and no matter where you are I'll find you and I will make you hungry